नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Anoop Guru tech में हम आपका स्वागत करते हैं। आज हम महर्षि वाल्मीकि आश्रम लालापुर संपूर्ण जानकारी देंगे। यहाँ पर असावर माता का भी मंदिर बना हुआ है दोस्तों, इस मंदिर के बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे। चित्रकूट में ही भगवान श्री राम और माता सीता और लक्ष्मण ने वनवास का अधिकांश अधिकतर समय गुजारा था दोस्तों। ग्यारह वर्ष का वनवास हुआ था दोस्तों, तो चित्रकूट में ही अधिकतर समय राम और माता सीता ने गुजारा था। प्रयागराज हाईवे पर स्थित महर्षि वाल्मीकि आश्रम है दोस्तों। चित्रकूट वह जगह है जहां रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि का धाम का आश्रम है। चित्रकूट के लालापुर में महर्षि वाल्मीकि की तपस्थली है, तपोस्थली भूमि है। मतलब जो आश्रम है वो चित्रकूट के लालापुर में है, जिस जिससे महर्षि वाल्मीकि आश्रम कहा जाता है। वाल्मीकि नदी के नाम से भी जाना जाता है लालापुर। दोस्तों यहाँ पे आप आएंगे तो ये असावर माता का मंदिर पहले मिलता है। जैसे कि आप सीढ़ी चढ़ेंगे असावर लालापुर चलते हुए तो आपको करीब काफ़ी सीढ़ियों का सामना करना पड़ता है। इसके बाद ये असावर माता का मंदिर है, जिनको असावर माता को आसाम्बरा देवी के नाम से भी जाना जाता था पहले, लेकिन प्रेजेंट टाइम में असावर माता के नाम से लोग प्रसिद्ध स्थल लालापुर माना जाता है। जैसे कि आप देखते हैं यहाँ पे हम अमावस्या को दिन आए हैं तो काफ़ी भीड़ नहीं है, लेकिन अक्सर इस अक्सर डेली इसमें काफ़ी भीड़ रहती है दोस्तों। इस असावर माता के मंदिर में काफ़ी भीड़ है। जैसे कि आप देख रहे हैं, हम इस अंदर का वीडियो दिखा रहे हैं आपको। इसमें काफ़ी लोग सीढ़ी चढ़ के परी परी परिक्रमा को लगाते हैं। आप जैसे देख सकते हैं दोस्तों, परी परिक्रमा लोग सीढ़ी चढ़ के ऊपर तक जाते हैं। जैसे कि हम दिखा रहे हैं दोस्तों इस वीडियो के तहत। और आप देख सकते हैं असावर माता की मंदिर है दोस्तों, अंदर का स्थान है। यहाँ से लोग परिक्रमा नीचे शुरुआती करके जो हाईवे है लाला इलाहाबाद से चित्रकूट मेन हाईवे, वहीं से लोग चित्रकूट लालापुर असावर माता का परिक्रमा करने करते हैं, परि परिक्रमा। श्रद्धालु लोग यहाँ पे आते हैं दोस्तों। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ से आप ऊपर जैसे ही चढ़ेंगे सीढ़ी करीब तीन सौ से प्लस ऊपर है सीढ़ी, तो ये सीढ़ी जो ऊपर गई है महर्षि वाल्मीकि आश्रम है ऊपर साइड, वहाँ पर महर्षि वाल्मीकि के आश्रम है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे लड़के लोग आ रहे हैं, महर्षि वाल्मीकि से आश्रम से घूम करके लोग आ रहे हैं, लेकिन बहुत कम लोग जाते हैं वहाँ पे घूमने दोस्तों। ये पूरा नज़ारा है asawara Mata Mandir का, जैसे कि आप देख रहे हैं। चलिए तो हम अब महर्षि वाल्मीकि आश्रम की तरफ चलते हैं और वहाँ पे क्या कैसे है वहाँ पे हम आपको बताएंगे। और वहाँ पे एक गुफा भी है दोस्तों, उसका जिक्र हम लास्ट में करेंगे, उसकी विशेषता भी हम आपको बताएंगे कि क्या विशेषता है दोस्तों। और ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे इस YouTube channel Anoop Guru tech को अगर आप नए हो सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, शेयर करें दोस्तों। ऐसी ही जानकारी हम आपको इसी वीडियो के माध्यम से नई नई जानकारी देते रहेंगे दोस्तों। धन्यवाद। चलिए देख देखते हैं आप कि हम महर्षि वाल्मीकि आश्रम चढ़ रहे हैं सीढ़ी, जैसे कि आप देख रहे हैं। अभी सन 2019 में ये जो निर्माण हुआ है सीढ़ियों का, मतलब सीढ़ी पहले से बनी थी लेकिन बैक साइड मतलब बैक साइड ये छाया बनी है, ये सब अभी उन्नीस में ही बनाया गया है। जैसे कि आप देख हम दोस्तों ऊपर साइड चढ़ के आपको दिखाएंगे दोस्तों, और ऐसी ही जानकारी हम आपको इसी चैनल देते रहेंगे। चलिए दोस्तों, तो हम सीढ़ी से चढ़ते हुए महर्षि वाल्मीकि आश्रम चल रहे हैं और कुछ और जिक्र कर लेते हैं इन महर्षि वाल्मीकि आश्रम की विशेषताएं में कि हम कब घूमने यहाँ पे आए, महर्षि वाल्मीकि आश्रम कब घूमने आए और कितने बजे आए। जैसे कि महर्षि वाल्मीकि सुबह आठ बजे से शाम पाँच बजे तक श्रद्धालु के श्रद्धालु लोग यहाँ आते हैं, यह खुला रहता है। चित्रकूट बस स्टैंड से करीब या रेलवे स्टेशन से करीब आश्रम 18 किलोमीटर दूर है दोस्तों। चित्रकूट बस स्टैंड से और railway station, Chitrakoot railway station से ये आश्रम 18 किलोमीटर दूर है, यानी कि आधे घंटे की रास्ता पड़ती है दोस्तों। आप यहाँ पे आइए और यहाँ पे दर्शन करिए और ये सुबह आठ बजे से शाम पाँच बजे तक यहाँ पे दर्शन हो सकते हैं, इससे बाद भी आ सकते हैं। लेकिन यहाँ पे दोस्तों रात हो जाती है तो दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। जैसे रात हो जाएगी तो यहाँ पे उंजेला भी प्रेजेंट टाइम में ऊपर साइड नहीं है। तो आप लोग अपना समय का विशेष ध्यान देते हुए आप यहाँ पे आ सकते हैं। और यहाँ पे सीता रसोई भी बनी हुई है। चलिए हम वीडियो में आपको इस वीडियो के तहत दिखाएंगे। सीता रसोई भी इस महर्षि वाल्मीकि में है और एक गुफा भी है, जो गुफा का हम जिक्र हम लास्ट में करेंगे और वीडियो को लाइव दिखाएंगे दोस्तों कि गुफा कैसी है, वहाँ पे क्या कैसे है दोस्तों। और ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे इस अनूप गुरु टेक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें दोस्तों। जैसे कि हम महर्षि वाल्मीकि आश्रम पहुंच चुके हैं, कुछ सीढ़ी बाकी हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे करीब 140 वगैरह पोल जो गड़े हैं, टोटल 140 पोल हैं यहाँ पे ऊपर तक पहुँचने का। जैसे कि आप देख रहे हैं सीता रसोई यहाँ पे है दोस्तों, ये लोगों से यहाँ पे प्रिंट करके बनाया गया है, मतलब प्रिंटिंग करवाई गई है दोस्तों, ये सीता रसोई है। और जैसे ही महर्षि वाल्मीकि आश्रम के ऊपर आप जाएंगे कि यहाँ पे जैसे सीता रसोई है, फिर इसके बाद ऊपर चढ़ेंगे तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से निर्माण है दोस्तों। यहाँ पे मंदिर वगैरह बना है और यहाँ पे लोग बहुत कम लोग घूमने आते हैं। यहाँ पे मंदिर में आप दर्शन करिए। इसके बाद यहाँ पे काफ़ी बंदर या मंकी या कहिएगा हनुमान जी की सेना जिसे बोलते हैं, चित्रकूट में तो हनुमान जी की सेना अक्सर लोग कहते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारी सेनाओं का दर्शन होगा, लेकिन आप इनसे कुछ न बोलिए, क्योंकि अगर आप इनसे मारपीट करेंगे तो ये मतलब आपको मतलब दोस्तों मेरा कहने का मतलब है इनसे आप शांतिपूर्वक रहिए यहाँ पे दोस्तों, क्योंकि जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस प्रकार से निर्माण हुआ है दोस्तों। यहाँ पे सौर ऊर्जा भी लगा है और दो हज़ार उन्नीस में दोस्तों कुछ नया बैठने के लिए कुछ सुविधाएं बनाई दी गई हैं दोस्तों। यहाँ पे पानी की सुविधा भी है, लेकिन अक्सर इसमें पानी नहीं रहता, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे बंदर वगैरह हैं।
और यहाँ पे आप आइए तो कुछ सामान उस तरह का लेके आइए, नहीं तो ये लोग झपट करके खींच ले, छीन ले जाते हैं दोस्तों। और इनसे आप दूरी बनाए रखिए क्योंकि इनको खाने पीने के लिए कुछ लेके आइए दोस्तों ऊपर, क्योंकि ये इनके लिए कुछ खाना पीने जो चने वगैरह होते हैं तो आप यहाँ पे ले आए, इनके लिए कुछ डाल दीजिए दोस्तों, आपको पुण्य होगा। जैसे कि आप देख रहे हैं हम नीचे से ये पहाड़ के सबसे ऊपर हिस्से में हैं। यहाँ से आप नीचे का नज़ारा भी देख सकते हैं, बहुत दूर दिख रहा है दोस्तों। चलिए तो अब हम आपको गुफा की तरफ ले चलते हैं दोस्तों कि गुफा की तरफ ये सीढ़ी, जैसे आप देख सकते हैं सीढ़ी गई है गुफा की तरफ, ये हम आपको गुफा की तरफ ले आए हैं दोस्तों। यहाँ पे कहते हैं कि जो सद, मतलब यहाँ पे बाबा लोग रहते हैं, मुनि लोग, वो यहाँ पे रहते थे पहले, संत निवास मतलब संत का कुटी है। ये तो हम अंदर की तरफ चलते हैं, जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे अंदर की तरफ आने पर यहाँ पे दो लोग दिख रहे हैं। यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों यही गुफा है जिसमें ताला भी लगा है। इसमें अंदर साइड भी इस ये छोटा गेट लगा है, इसके अंदर बड़ा गेट लगा है। आप सोच सोच सकते हैं दोस्तों ये अंदर का गेट है, इसमें कैसे बड़ा गेट लगाया होगा, क्योंकि इसमें जगह छोटी सी है लेकिन अंदर गेट बड़ा सा है। और इसके अंदर भी यहाँ पे सामान वगैरह, डिब्बे वगैरह और खाने पीने का सामान भी यहाँ पे रखा हुआ है। आप यहाँ पे आएँ और ज़रूर देखें कि ये कैसे बनाया होगा दोस्तों, यहाँ पे कौन रहता है। अक्सर ऐसी जानकारी हम आपको इसी चैनल में देते रहेंगे दोस्तों। ऐसी जानकारी के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल अनूप गुरु।